जनपत के कोविट के नए वेरियंट से निपटने के लिए स्वास्त विभाग वारा बस स्टेशन वा रेल्वे स्टेशन पर कोविट हेल्पर डेस्क को स्थापित किया गया जिसके संबंद में परिवहन निगम रोडवीज के श्रहाइक शेटरी प्रबंदक महिश चंडरी ने बताया कि देश में एक बार फिर कोविट के नए वेरियंट को देखने को मिला है जिसको देखते हुए सौस्त विभाग द्वारा डेल्वे स्टेशन वा बस स्टेशन पर कोविट हेल्प डस्क को स्थापित किया गया है बस स्टेशन पर आने वाले यात्रियों का टेंपरेचर चेक किया जा रहा है सभी अधिकारियों, करमशारियों और अधिकारियों कानने सुलक जाज किया जा रहा है इसके अलाओ बस में बैठने वाले यात्रियों को लौड स्पीकर के माध्यम से जाग रुक किया जा रहा है सभी से अपील किया जा रहा है कि बस में बैठते समय मास्क लगा कर बैठें इस संबंध में गुरकपूर ने उससे बात करते हुए परिवाहन निगम रोडवेज के सहाइक छित्री प्रबंधक महेश चंद्र ने कहा कर्कपूर ने उसस भार्ष मार्यदी आफ भ्रह ने जुडऽ सानफ़ी अटिख लेंगरद्र ने आफ लुग पर हुए उससे सच वर्नथ अष्पा लुडंगर हुथनिष एंड़ रामु अड़े सच Sande मौN나 पन दानरी बनाव सेखिन आमिवाली चन्मुवाली कि अाहाा कि अध्या को सेखिते हैं कि अध्या वित्ता है अध्या सराओ कि अध्या वित्ता है बनाव सेंगी तो और सेंट्राइब का प्रेयूग करते रहें। धन्यवाद। इस टेशन के अंदर इंक्वारी के आपिस के पास उपस्तित होकर अपने अपने कुरोने का निशुल्क जाच करा लें। सरकार द्वारा निशुल्क केम्प लगा हुआ है। आप लोग इंक्वारी आपिस के पास उपस्तित होकर अपने अपने कुरोने की जाच अवस्य कराएं। मार्स लगा कर ही यात्रा करें और सेंट्राइब का प्रयोग करते रहें। आप लोग इंक्वारी आपिस के पास कुरोने का कैम्प लगा हुआ है। आप लोग इंक्वारी आपिस के पास सुपस्तित होकर अपने अपने कुरोने का ट्रेस्ट मिश्रुक सेवाजन से कराने। महेश्यन साइक्षेत्री प्रबंदक रोडवेज गोरखपूर। इसा इधर देश में प्रदेश में कोवीट की संक्या दीरे दीरे बढ़ रही है। गोरखपूर्ड के मुक्च किस्या अधिकारी महोदे द्वारा बस इस्टेशन पर आठ बजे सबेले से आठ बजे रात तक दो पालियों में कोवीट है द्रस्माना दिया है। जहा क्रमशारियों का यात्रियों का सब निशुल ही जाच होरा है। इनाउंस्मेंट कराया जा रहा है जागरू किया जा रहा है जगा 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 बैनर लगवाएं लगातार इनाउंस्मेंट हो रहा है कि सब लोग मास्क लगाएं ज्यादा से ज्यादा परचार भी हो रहा है उसका असर पढ़ रहा है जागरू किया जा रहा है, बस में पहले भी था, अभी वो इससे ती नहीं है, लेकिन लोगों को जागरू किया जा रहा है